नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त वीरेंद्र पांडे और मैं आप सभी का इंडेक्स की डेली एनालिसिस वीडियो में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। सबसे पहले हम बात करेंगे nifty 50 इंडेक्स की, लेकिन उससे पहले मैं अपने दो दिन पहले के ट्वीट के बारे में बात करूंगा, जिसमें मैंने आपको हायर टाइम फ्रेम यूज़ करके ये समझाने की कोशिश की थी कि टाइम वाइज करेक्शन किस तरीके से होते हैं। और मैंने कहा था कि जब तक 23,700 और 23,500 ये लेवल नहीं आता है तब तक नेक्स्ट बुल रन आने की संभावना बिल्कुल नहीं है। बाज़ार ऊपर भी जाएगा तो इसके फॉल होने के चांसेस बहुत हैं। उस ट्वीट पर लोगों ने अपनी अपनी राय दी। कुछ लोगों का कहना था कि इतना एसआईपी आ रहा है, बाज़ार ऊपर ही जाएगा। तो मैं आपसे ये कहना चाहता हूँ, जब भी कोई हाई लगता है तो उसका लो होता है और फिर एक नया हाई लगता है। जब भी लो लगेगा तो उसका हाई अगर आया है और फिर से लो ब्रेक हुआ तो ये क्यों नहीं लगेगा? मैं जस्ट आपसे पूछ रहा हूँ, क्यों नहीं लगेगा? अगर आप बुल मार्केट को ट्रेड कर रहे हैं तो क्या चाहते हैं कि करेक्शन आए ही ना? अरे भाई, करेक्शन नहीं आएगा तो ये जो टॉप पे बैठे हैं इनको बाज़ार आउट कैसे करेगा? हर आदमी पैसा बनाएगा तो फिर एक्सपर्ट्स क्या करेंगे? जो सालों से बाज़ार में हैं वो कि वो उनका यहाँ पर रहने का फ़ायदा क्या है? अब हम लोग अक्सर, मैं अपनी अगर बात कर लूँ तो 2008 से मैं ट्रेडर हूँ, ठीक है, इन्वेस्टर हूँ। तो हम लोग तो यहाँ पर कभी भी बाय करते ही नहीं हैं, हम तो करेक्शन का ही वेट करते हैं कि भाई इंडेक्स जो है वो करीब 20% करेक्ट हो जाए तो हमारी फ्रेश बाइंग आती है, ठीक है। हम उससे पहले तो बाई करते ही नहीं हैं, जो पहले से बाइंग है वो लेके चलते रहते हैं। लेकिन क्या होता है, जब भी बाज़ार टॉप पे होती है तो वो जो लेट ट्रेडर्स होते हैं, जो बाज़ार के एक मेगा बुल रन को देखकर ग्रीडी हो जाते हैं, उनको बाज़ार ऊपर ही लपेट लेता है। मैंने एक स्पीच भी सुनी थी निर्मला सीतारमन की, उन्होंने कहा था एफ आई एस की पावर नहीं है। अब रिटेल ट्रेडर इतना पैसा लाता है कि इंडियन स्टॉक मार्केट की ग्रोथ को कोई रोक ही नहीं सकता। क्या हो रहा है आप खुद देखो। और जो टॉप पर एसआईपी लेके आए हैं, अगर ये करेक्शन खिंच गया तो एसआईपी वालों को क्या होगा? भाग जाएंगे, भाग जाएंगे तो फिर बाज़ार नॉर्मल हो जाएगी। यही है बाज़ार, आप समझ लीजिए। अगर किसी भी बुक्स में पढ़ लीजिएगा, बाज़ार यही है। ऊपर जो भी आएगा वो ट्रैप होगा ही होगा। बाज़ार हमेशा बॉटम से हाई की तरफ जाती है और टॉप से बॉटम की तरफ जाती है। अगर जिसने इस करेक्शन को पढ़ना चालू किया, ठीक है, वही यहाँ पर सरवाइव करेगा। Every impulse has a correction, ये शाश्वत सत्य है, ये मान के चले। हो सकता है फेल हो जाए, लेकिन एक चीज़ क्लियर है कि यहाँ पर अब बाज़ार में लूज लगने की संभावना बहुत ज़्यादा है और ये टारगेट हमारे लॉन्ग टर्म में अचीव हो सकते हैं। ये लॉन्गर पिक्चर है, मैं आपको सिर्फ समझा रहा था। इंट्राडे अभी चालू करेंगे, बोर मत हो जाना यार, ठीक है, क्योंकि अगर ये सब चीज़ें नहीं समझोगे तो फिर कैसे इन्वेस्टर बनोगे, कब मेगा अपॉर्चुनिटी कैच करनी है कैसे समझ में आएगा। तो ये पार्ट भी समझना बहुत ज़रूरी है। अब हम चलते हैं आवाली चार्ट पे, एक्सप्लोर करते हैं, ठीक है। nifty 50 इंडेक्स में यहाँ पे भी लोज ब्रेक होते हुए दिखा, ठीक है, और लास्ट वन आवर में एक छोटी सी ग्रीन कैंडल बनी है, यहाँ कुछ भी नहीं दिख रहा है। क्या करेंगे, टाइम फ्रेम छोटा करेंगे और अब समझते हैं इंट्राडे को। कंफ्यूज बिल्कुल मत होइएगा, मैं अपने सिनारियोज आपके साथ शेयर करूंगा। इंट्राडे बिल्कुल अलग चीज़ है, हम हमेशा हायर पिक्चर के साथ इंट्राडे प्लान नहीं कर सकते हैं, ये दिमाग में रखिए। अब बात करें ए बी सी डी पैटर्न की, ए बी सी और डी। क्या इसका मैं फॉर्मूला है, A B equal to C D. क्या टारगेट आ रहे हैं, करीब 24,300। दूसरा क्या है, हार्मोनिक का X A B C D. क्या लेवल है इसके, इसके भी करीब 24,300 तक के, के टारगेट आ रहे हैं। अब बहुत लोगों को लगेगा कि कल ही ये लेवल आ जाएगा, जी नहीं, आप यहीं पे गलत हैं, ठीक है। इंट्राडे करते समय आपको हर एक चीज़ ध्यान देनी पड़ेगी। जैसे कि ये लो टूटने से पहले क्या आया था, एक हाई आया था। कोई भी लो टूटने से पहले क्या आया था, एक हाई आया था। किसी भी लो को टूटने से पहले क्या आया था, एक हाई आया था। तो बाजार यहीं पर नोवाइस ट्रेडर को ट्रैप करती है। क्लोजिंग क्या है, 24,481, ठीक है, 24,481, यहाँ तक क्लियर है। अप साइड में रेजिस्टेंस क्या है, 24,650 टू 24,700। अब इसके बीच में हमें कैसे घूमना है, यही आर्ट है इंट्राडे का, ठीक है, क्योंकि दोनों तरफ का ट्रेड यहाँ पर बनेगा ही बनेगा। अब इस जगह पे ध्यान दें, क्लोजिंग है करीब 481। आपके लिए लेवल जो सबसे पहला बनता है वो बनता है 24,550 for the long. Position size छोटा रहेगा क्योंकि हम ट्रेंड के अगेंस्ट हैं। हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, 24,550 के ऊपर लॉन्ग बनेगा तो 24,600।
24,650 एंड 24,700 ये टारगेट इंट्राडे के लिए कल आपके हो सकते हैं जब प्राइस 24,550 के ऊपर ट्रेड करेगा। लॉजिक क्या है कि हम पुल बैक ट्रेड यहाँ पर प्लान कर रहे हैं। क्या लेवल हैं? 24,550 के ऊपर, ठीक है। पहली चीज़, इसके अंदर पोजीशन साइज आपका क्या होगा, लो रहेगा, ठीक है। इस जगह पर अगर कहीं से भी रिवर्सल मिला, जैसे कि यहाँ पर, ठीक है, लो टूटा, तो आप क्या करेंगे, टॉप से शॉर्ट ही भी प्लान करेंगे। यानी कल के दिन सबसे पहला सिनेरियो बनता है स्कैल्प का अबव देन 24,550। यहाँ पर हम एक लॉन्ग प्लान कर सकते हैं। रेजिस्टेंस पे आया और कहीं से भी प्राइस साइकिल डाउन साइड आया तो हम टॉप से शॉर्ट भी कर सकते हैं, ठीक है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ कि ये जो आज का लो है, क्या हम मान लें कि कंफर्म हो गया है? हो सकता है कि यहाँ से पुल बैक आए और हो सकता है लो ब्रेक हो जाए, और उस केस में आपके पास लेवल है 24,400, 24,400। अगर ये ब्रेक हुआ तो फिर आप यहाँ पर 24,300 के लिए भी इंट्राडे प्लान कर सकते हैं। इस तरीके से ट्रेड प्लान होती है। तीन लॉजिक्स हैं। पहला है पुल बैक ट्रेड कैसे प्लान करें, रेजिस्टेंस पे आएंगे तो क्या थॉट प्रोसेस रहेगा, अगर आज का लो टूटा तो क्या थॉट प्रोसेस रहेगा, गैप अप ओपनिंग होती है तो हम देखेंगे कि क्या ये ऊपर की तरफ जा रहा है, ठीक है, ऊपर की तरफ अगर जा रहा होगा तो हम बहुत ही छोटी पोजीशन साइज के साथ अपने टारगेट के लिए ट्रेड करेंगे अपसाइड में। अगर लो टूट गया शुरुआत का 30-45 मिनट का गैप अप ओपन होने के बाद या गैप डाउन होने के बाद, तो फिर हम यहाँ पर शॉर्ट ही प्लान करेंगे। होप आपको चीज़ें यहाँ पर बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। अब बात करेंगे बैंक निफ्टी इंडेक्स की। दोस्तों स्क्रीन पर ध्यान दीजिएगा, ये चार्ट भी आपके साथ ट्विटर पर शेयर किया है एक हफ्ते पहले। 47,000 मैंने टारगेट दिया था और आप देख सकते हैं इसके लॉजिक्स क्या हैं। एक्स ए बी सी डी था और ए बी सी डी यहाँ 50,190 के नीचे आपका एक्टिवेट हो जाएगा। ये मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसका जो सी पॉइंट है ना इम्पल्सिव वेब का, ये बहुत आइडियल है। हम फिबो में क्या बात करते हैं, फिबो में बात करते हैं कि अगर 0.50 टू 0.618 इसका जो है रिट्रेसमेंट लेवल आता है, और वो भी एक फॉल के बाद, ठीक है, यानी स्ट्रेट फॉल के बाद, तो फिर ये लेवल बहुत ही इम्पॉर्टेंट हो जाता है। अगर वहाँ से करेक्शन आया तो फिर ये इम्पल्स के पूरे होने के चांसेस सबसे ज़्यादा हैं, ठीक है। ये लॉन्ग टर्म व्यू है। अब बात कर लेते हैं इंट्राडे की। क्या हुआ है, एक फॉल आया है, ठीक है। क्लोजिंग कहाँ है, 51,000।
270 पे, ठीक है, इक्यावन हज़ार दो सौ सत्तर पर, ठीक, ट्रेंड लाइन सपोर्ट है, ठीक है, आज ब्रेक हो गई है। क्या व्यू रखेंगे इसको समझने के लिए आपको फाइव मिनट में जाएंगे ना तो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि किस तरीके से हम इंट्राडे प्लान करेंगे। हायर टाइम फ्रेम नहीं होगा ना तो कुछ भी समझ में नहीं आएगा। अब आप ध्यान दीजिए प्राइस एक्शन को, low, lower high, lower lows, lower high, lower lows, lower high और नया लो। अब आपको ये मालूम है कि प्राइस इस तरीके से यहाँ पर मूव कर रहा है, तो जब तक कोई स्विंग हाई ब्रेक नहीं होगा आपका प्राइस जो है ना ऊपर जाएगा ही नहीं, पहली चीज़। दूसरा क्या कि स्विंग लो कहाँ पर है, इसको मार्क कर लेते हैं। ये मिलता है हमें 51,400 पे। अप साइड में क्या है 51,750। तो अगर प्राइस यहाँ से इस तरीके से जाता है तो 51,400 से हम एक लॉन्ग पोजीशन को कंसीडर करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 51,750। ये हमारा फर्स्ट लॉन्ग बनेगा। कंडीशन क्या है, प्राइस कल के दिन 51,200 से 400 के बीच ओपन होना चाहिए, तो 51,400 के ऊपर आया तो हम यहाँ पर एक स्कैल्प ट्रेड करेंगे फॉर द टारगेट ऑफ 51,750। लेकिन अगर 51,000 ब्रेक हो गया तो फिर हमारा ये जो है ना पैटर्न, तो ये कंटिन्यू रहेगा। 51,000 के नीचे क्लियर कट शॉर्ट है। अगर कोई पुल बैक आता है तो आपके पास लेवल है 51,400 का, उसका टारगेट है आपका 51,750 का। होप चीज़ें यहाँ पर क्लियर हो गई होंगी। देखिए इंट्राडे जब भी प्लान करें, खासकर बियर मार्केट में, तो मैं हमेशा कहता हूँ इसकी जो विधि है ना वो है सेल ऑन राइज, ठीक है। आप ब्रेकआउट ट्रेड करिए, लेकिन अगर आपको ये आ गया ना खासकर बियर मार्केट में, तो आप बहुत अच्छा करेंगे, ठीक है। अब आपको जब 51,400 के ऊपर ट्रेड करेंगे तो ये जब टारगेट लेंगे तो फिर आपको इस पर नज़र रखनी है। अगर कोई भी लो ब्रेक हुआ तो रिवर्स कर देना है, शॉर्ट कर देना है। तो इस तरह के ट्रेड्स प्लान होते हैं। मे बी थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है, मैं मानता हूँ, लेकिन ऐसा ही है, सीधी कोई भी चीज़ नहीं होती। यहाँ तो सीधा आदमी नहीं होता, ठीक है, कैसे टेढ़े आदमी होते हैं आपको मालूम ही है। तो बाज़ार कहाँ सीधी होने वाली, तो इस टेढ़ी बाज़ार को समझना है तो वक्त देना पड़ेगा, एक्सपीरियंस लेना पड़ेगा, तब जाकर आप सीख पाएंगे। तो आज की वीडियो को मैं यहीं क्लोज करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा एंड सब्सक्राइब करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, नमस्कार, धन्यवाद।